दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों margdarshan NCERT श्रृंखला में आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे ग्यारहवीं कक्षा के राजनीति विज्ञान, भारत का संविधान सिद्धांत और व्यवहार का अध्याय चार, कार्यपालिका। आइए शुरू करते हैं आज का चैप्टर। दोस्तों विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका सरकार के तीन अंग हैं। आप जानते हैं कि सरकार के तीन अंग होते हैं, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। विधायिका कानूनों का निर्माण करती है, कार्यपालिका उन कानूनों को लागू करती है और न्यायपालिका कानूनों का पालन करवाती है और पालन न करने वाले को दंड देती है। ये तीनों मिलकर शासन का कार्य करते हैं और कानून व्यवस्था बनाए रखने और जनता का कल्याण करने में योगदान देते हैं। तो दोस्तों शासन के ये तीनों ही अंग बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। इसके अलावा जो संविधान होता है वो ये सुनिश्चित करता है कि ये तीनों अंग एक दूसरे से तालमेल यानी सामंजस्य बनाकर काम करें और आपस में संतुलन बनाए रखें। आप जानते हैं कि विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका सरकार के तीन अंग हैं। इन तीनों अंगों में संतुलन और एक दूसरे पर नियंत्रण होना चाहिए ताकि शासन व्यवस्था और लोगों की स्वतंत्रताएं कायम रह सकें। संसदीय व्यवस्था में आप जानते हैं कि कार्यपालिका और विधायिका एक दूसरे पर आश्रित होते हैं। विधायिका कार्यपालिका को न केवल नियंत्रित करती है बल्कि उससे नियंत्रित भी होती है। संसदीय शासन व्यवस्था ऐसी शासन प्रणाली है जिसमें विधायिका कार्यपालिका को नियंत्रित करती है और कार्यपालिका और जो व्यवस्थापिका होती है एक दूसरे पर आश्रित और संबंधित होते हैं। इस अध्याय में हम सरकार की कार्यपालिका के संगठन, संरचना और कार्यों का अध्ययन करेंगे और इस अध्याय में हमें ये भी पता चलेगा कि पिछले कुछ समय के राजनीतिक व्यवहार के कारण इसमें क्या परिवर्तन हुए हैं और क्या परिस्थितियां बन रही हैं। इस अध्याय में जो है जो हम पढ़ेंगे उसके बाद हम क्या-क्या चीज़ें जान सकेंगे। एक तो ये कि संसदीय और राष्ट्रपति प्रणाली की कार्यपालिका में अंतर क्या होता है, भारत के राष्ट्रपति की संवैधानिक स्थिति क्या है, मंत्रिपरिषद की संरचना और कार्य क्या हैं और प्रशासनिक मशीनरी के महत्व और कार्य क्या हैं, कार्यपालिका चैप्टर के अध्ययन से हम जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इस विषय पे ये जानने का प्रयास करेंगे कि कार्यपालिका क्या होती है। देखिए, यहाँ पर एक उदाहरण से समझाया गया है कि आपके स्कूल के प्रशासन का प्रमुख कौन है, किसी स्कूल या विश्वविद्यालय में महत्वपूर्ण निर्णय कौन लेता है, किसी भी संगठन में किसी पदाधिकारी को निर्णय लेना पड़ता है और उसे लागू करना पड़ता है और इस प्रक्रिया को प्रशासन या प्रबंधन यानी एडमिनिस्ट्रेशन या मैनेजमेंट कहते हैं।
लेकिन प्रशासन के लिए संगठन के शीर्ष पर एक ऐसा समूह होना चाहिए जो कि बड़े या नीतिगत निर्णय ले सके और दैनिक प्रशासनिक कार्यों की देखरेख और उनमें तालमेल कर सके। केवल निर्णय लेना ही पर्याप्त नहीं होता है, बल्कि किसी भी संगठन में ये जरूरी है कि कोई भी बड़ा नीतिगत निर्णय और दिन प्रतिदिन के प्रशासनिक कार्यों का देखरेख और उनमें सामंजस्य और तालमेल स्थापित करना भी जरूरी है। ऐसे हर संगठन में कुछ लोगों का एक समूह होता है और ये लोग उस संगठन के मुख्य प्रशासनिक या कार्यपालिका अधिकारी के रूप में कार्य करते हैं। आपने शायद बड़ी कंपनियों, बैंकों और औद्योगिक इकाइयों के प्रशासनिक अधिकारियों के बारे में सुना भी होगा। उनमें से कुछ पदाधिकारी नीतियों, नियमों और कायदों के बारे में निर्णय लेते हैं तो कुछ उसे संगठन में लागू करते हैं। कार्यपालिका का अर्थ अगर जो हम शॉर्ट में समझें तो व्यक्तियों के उस समूह से है जो कायदे कानून को संगठन में रोजाना लागू करते हैं। दोस्तों, सरकार के मामले में भी एक संस्था नीतिगत निर्णय लेती है और नियमों और कायदों के बारे में बातें तय करती है, दूसरी उसे लागू करने की जिम्मेदारी निभाती है। और दोस्तों, एक प्रकार से देखा जाए तो कार्यपालिका सरकार का वो अंग है जो इन नियमों, कानूनों, कायदों को लागू करता है और प्रशासन का काम करता है, उसे कार्यपालिका यानी एग्जीक्यूटिव कहा जाता है। कार्यपालिका के प्रमुख कार्य क्या हैं? तो दोस्तों, कार्यपालिका सरकार का वह अंग है जो विधायिका यानी जो व्यवस्थापिका होती है उसको विधायिका भी कहते हैं। तो कार्यपालिका सरकार का वो अंग है जो विधायिका यानी व्यवस्थापिका द्वारा स्वीकृत नीतियों और कानूनों को लागू करने के लिए उत्तरदायी यानी जिम्मेदार है। कार्यपालिका प्रायः नीति निर्माण में भी भाग लेती है। कार्यपालिका का औपचारिक नाम अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग होता है। कुछ देशों में कार्यपालिका के प्रधान राष्ट्रपति होता है तो कहीं पे इसका नाम चांसलर होता है। कार्यपालिका में केवल राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या मंत्री ही नहीं, बल्कि इसके अंदर पूरा प्रशासनिक ढांचा जिसके अंतर्गत सिविल सेवा के सदस्य भी आते हैं। सरकार के प्रधान और उनके मंत्रियों को राजनीतिक कार्यपालिका कर, कहते हैं और वे सरकार की सभी नीतियों के लिए उत्तरदायी होते हैं। लेकिन जो लोग रोज रोज के प्रशासन के लिए उत्तरदायी होते हैं उनको अस्थायी कार्यपालिका कहते हैं। इसमें आप सिविल सर्वेंट्स को ले सकते हैं। यहाँ पर देखिए, एक बच्ची सोच रही है कि मुझे याद है कोई कह रहा था कि लोकतंत्र में कार्यपालिका जनता के प्रति उत्तरदायी होती है। क्या यह बड़ी कंपनियों के बड़े अधिकारियों के लिए भी सही है? क्या उन्हें हम मुख्य कार्यपालिका अधिकारी नहीं कहते? वे किसके प्रति उत्तरदायी हैं? तो आप जानते हैं कि बड़ी कंपनियों के बड़े अधिकारी कंपनी के नियमों कानूनों को लागू करने के लिए और कंपनी का जो एक नियम होता है, कानून होता है, उसका एक जो कंपनी के पहले कुछ नियम या मूलभूत नियम और कानून बनाए जाते हैं, उनको लागू करने के लिए जो मुख्य कार्यपालिका अधिकारी होता है वो जिम्मेदार होता है। आइए देखते हैं कि कार्यपालिका कितने प्रकार की होती है। दोस्तों, सभी देशों में एक तरह की कार्यपालिका नहीं होती है, भिन्न-भिन्न देशों में कार्यपालिका के अलग-अलग प्रकार हैं। अमेरिका के राष्ट्रपति और इंग्लैंड की महारानी के बारे में आपने सुना होगा। अमेरिका के राष्ट्रपति की शक्तियां और कार्य भारत के राष्ट्रपति की शक्तियों से बहुत अलग हैं और इसी प्रकार इंग्लैंड की महारानी की जो शक्तियां हैं वो भूटान के राजा से अलग हैं। भारत और फ्रांस दोनों में ही देशों में प्रधानमंत्री हैं, लेकिन उनकी भूमिकाएं अलग-अलग हैं। तो कार्यपालिका जो है इन देशों के उदाहरण से अमेरिका, ब्रिटेन, भारत, इसके अलावा भूटान, इन सब के उदाहरण से आप ये समझ सकते हैं कि कार्यपालिका में इस प्रकार का अंतर क्यों होता है। देखिए दोस्तों, कुछ देशों की कार्यपालिकाओं के प्रकृति को जब हम समझेंगे तब इस प्रश्न का उत्तर दे पाएंगे। देखिए, अमेरिका में अध्यक्षात्मक व्यवस्था है और कार्यकारी शक्तियां राष्ट्रपति के पास हैं, ये आप पिछले कक्षाओं में भी पढ़ चुके हैं। अमेरिका में अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था है और वहाँ पे जो कार्यकारी शक्तियाँ होती हैं या कार्यपालिका का वास्तविक प्रधान ये राष्ट्रपति होता है। कनाडा में संसदीय लोकतंत्र और संवैधानिक राजतंत्र है, जिसमें महारानी एलिजाबेथ द्वितीय राज्य की प्रधान और प्रधानमंत्री सरकार का प्रधान होता है। इसी तरह देखा जाए तो फ्रांस में राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री अर्ध अर्ध अध्यक्षात्मक व्यवस्था के हिस्से हैं। राष्ट्रपति प्रधानमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करते हैं, लेकिन उन्हें पद से नहीं हटा सकते हैं क्योंकि वे संसद के सदस्य होते हैं और संसद के प्रति उत्तरदायी होते हैं। जापान में अगर जो देखें तो संसदीय व्यवस्था है, जिसमें राजा देश का और प्रधानमंत्री सरकार का प्रधान होता है। इटली में एक संसदीय व्यवस्था यानी पार्लियामेंट्री सिस्टम है, जिसमें राष्ट्रपति देश का और प्रधानमंत्री सरकार का प्रधान है। रूस की बात की जाए तो यहाँ पर अर्ध अध्यक्षात्मक व्यवस्था है, जिसमें राष्ट्रपति देश का प्रधान और राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त प्रधानमंत्री सरकार का प्रधान होता है। जर्मनी में देखा जाए तो वहाँ भी एक संसदीय व्यवस्था है, जिसमें राष्ट्रपति देश का नाम मात्र का प्रधान और चांसलर जो होता है वहाँ पर सरकार का प्रधान होता है। दोस्तों, अध्यक्षात्मक व्यवस्था में राष्ट्रपति जो है राज्य और सरकार दोनों का प्रधान होता है, तो ये बहुत बड़ा अंतर है। अमेरिका का राष्ट्रपति जो होता है ये राज्य और सरकार दोनों का प्रधान होता है, जबकि संसदीय शासन व्यवस्था में ऐसा नहीं होता है। अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था की अगर जो विशेषताओं के बारे में जाना जाए तो देखा जाए अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था में सिद्धांत और व्यवहार दोनों में राष्ट्रपति का पद बहुत शक्तिशाली होता है। ऐसी व्यवस्था अमेरिका में, ब्राजील में और लैटिन अमेरिका के अनेक देशों में पाई जाती है। इसके विपरीत जो संसदीय शासन व्यवस्था होती है उसमें प्रधानमंत्री सरकार का प्रधान होता है और अधिकतर देखा जाए दोस्तों तो अधिकतर संसदीय व्यवस्थाओं में एक राष्ट्रपति या राजा होता है जो देश का औपचारिक या नाम मात्र का प्रधान होता है। संसदीय व्यवस्था में राष्ट्रपति या राजा की भूमिका मुख्यतः अलंकारिक होती है और प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल के पास वास्तविक शक्ति होती है और ऐसी संसदीय शासन व्यवस्था में होता है। और इस प्रकार का उदाहरण आप देख सकते हैं जर्मनी, इटली, जापान, इंग्लैंड और पुर्तगाल, इन देशों में संसदीय शासन व्यवस्था है। एक व्यवस्था और है अर्ध अध्यक्षात्मक व्यवस्था। यहाँ पर राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री दोनों होते हैं, लेकिन संसदीय व्यवस्था के विपरीत उसमें राष्ट्रपति को दैनिक कार्यों के संपादन में महत्वपूर्ण शक्तियां प्राप्त हो सकती हैं और इस व्यवस्था में कभी-कभी राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री दोनों ही एक दल के हो सकते हैं, लेकिन जब कभी वे दो अलग-अलग दलों के होते हैं तो उनमें आपस में विरोध हो सकता है। ये व्यवस्था विशेष रूप से फ्रांस में, रूस में और श्रीलंका में है। आइए यहाँ पर एक चित्र के माध्यम से आप देखें कार्यपालिका के प्रकार को। देखिए दोस्तों, कार्यपालिका के प्रकार जो होते हैं, एक तो सामूहिक नेतृत्व के आधार पर या सामूहिक नेतृत्व के सिद्धांत पर आधारित प्रणाली और दूसरा है एक व्यक्ति के नेतृत्व के सिद्धांत पर आधारित प्रणाली। तो देखिए, जहां पर सामूहिक नेतृत्व के सिद्धांत पर आधारित प्रणाली होती है उसमें दो प्रकार की व्यवस्थाएं हैं। एक तो संसदीय शासन व्यवस्था, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, और दूसरा एक प्रकार इसमें अर्ध अध्यक्षात्मक है। संसदीय शासन व्यवस्था में सरकार के प्रमुख को आमतौर पर प्रधानमंत्री कहते हैं। वो विधायिका में बहुमत वाले दल का नेता होता है और विधायिका के प्रति जिम्मेदार होता है और देश का प्रमुख इनमें से ही कोई हो सकता है। और इसमें देखिए दोस्तों, संसदीय शासन व्यवस्था में दो प्रकार के औपचारिक प्रधान होते हैं। जो संवैधानिक राजतंत्र होता है वहाँ पर औपचारिक शासन प्रमुख राजा होता है और संसदीय गणतंत्र जहाँ पर होता है वहाँ पर औपचारिक शासन प्रमुख राष्ट्रपति होता है। ब्रिटेन में संवैधानिक राजतंत्र है तो वहाँ पे राजा औपचारिक शासन प्रमुख है। भारत में संसदीय गणतंत्र है तो यहाँ पर राष्ट्रपति जो होता है शासन का औपचारिक प्रमुख होता है। और दूसरा प्रकार जो कार्यपालिका का हमने देखा है एक व्यक्ति के नेतृत्व के सिद्धांत पर आधारित, तो उसे अध्यक्षात्मक या प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कहते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, राष्ट्रपति देश का प्रमुख होता है और राष्ट्रपति ही सरकार का भी प्रमुख होता है अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था में। इसके अलावा राष्ट्रपति का चुनाव आमतौर पर प्रत्यक्ष मतदान से होता है और वो विधायिका के प्रति जिम्मेदार नहीं होता है। यहाँ पर अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था और संसदीय शासन व्यवस्था में यही प्रमुख अंतर है कि संसदीय शासन व्यवस्था में जो सरकार का प्रमुख होता है वो विधायिका में बहुमत वाले दल का नेता है और विधायिका के प्रति जिम्मेदार होता है, जबकि अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था में राष्ट्रपति सरकार और देश दोनों का प्रमुख होता है और वो विधायिका के प्रति जिम्मेदार नहीं होता है।
अभी हमने एक प्रकार देखा है कार्यपालिका का, अर्ध अध्यक्षात्मक कार्यपालिका। तो ये फ्रांस में और श्रीलंका में इस तरह की व्यवस्था है। देखिए, एक अध्ययन है कि 1978 में श्रीलंका के संविधान का संशोधन करके अध्यक्षात्मक कार्यपालिका लागू की गई। इस प्रणाली में जनता प्रत्यक्ष रूप से राष्ट्रपति को चुनती है और ये संभव है कि राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री एक ही दल के हो सकते हैं या फिर अलग-अलग दल के। संविधान राष्ट्रपति को व्यापक शक्तियां देता है। राष्ट्रपति संसद में बहुमत वाले दल के सदस्यों में से प्रधानमंत्री को चुनता है। यद्यपि मंत्रियों के लिए संसद का सदस्य होना अनिवार्य है, लेकिन राष्ट्रपति प्रधानमंत्री और दूसरे मंत्रियों को हटा सकता है। राज्य का निर्वाचित प्रधान और सशस्त्र सेनाओं का प्रधान सेनापति होने के अतिरिक्त राष्ट्रपति सरकार का भी प्रधान होता है। राष्ट्रपति छह वर्ष के लिए चुना जाता है और उसे संसद की कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई बहुमत से पारित प्रस्ताव के द्वारा ही हटाया जा सकता है। यदि वह प्रस्ताव संसद के कम से कम आधे सदस्यों द्वारा पास किया जाए और संसद का अध्यक्ष भी संतुष्ट हो कि आरोपों में दम है, तो संसद का अध्यक्ष उसे सर्वोच्च न्यायालय को भेज सकता है। दोस्तों, श्रीलंका के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री की स्थिति भारत से अलग है। भारत और श्रीलंका के राष्ट्रपति के महाभियोग की प्रक्रिया भी अलग-अलग है, इसको हम आगे पढ़ेंगे। आइए अब देखते हैं दोस्तों भारत में संसदीय कार्यपालिका। अभी तक हमने एक सामान्य चर्चा की अध्यक्षात्मक और संसदीय कार्यपालिका के बारे में। अब विशेष रूप से आइए भारत में संसदीय कार्यपालिका के बारे में जानते हैं। दोस्तों, जब भारत का संविधान लिखा जा रहा था तो भारत को 1919 और 1935 के अधिनियमों के अंतर्गत संसदीय व्यवस्था के संचालन का कुछ अनुभव हो चुका था और इस अनुभव ने हमें दिखाया कि संसदीय व्यवस्था के अंतर्गत कार्यपालिका को जनप्रतिनिधियों के द्वारा प्रभावपूर्ण तरीके से नियंत्रित किया जा सकता है। तो संसदीय शासन व्यवस्था में जो कार्यपालिका होती है वो विधायिका के प्रति उत्तरदायी होती है। कार्यपालिका छोटा समूह होता है जो केंद्र में है और ये विधायिका के सदस्य बाहर बाहर हैं, तो कार्यपालिका विधायिका के प्रति उत्तरदायी होती है और ऐसा हमारे संविधान निर्माताओं का भी मानना था। भारतीय संविधान के निर्माता एक ऐसी सरकार सुनिश्चित करना चाहते थे जो जनता की अपेक्षाओं के प्रति संवेदनशील और उत्तरदायी हो, और संसदीय कार्यपालिका की जगह दूसरा विकल्प अध्यक्षात्मक सरकार का था। लेकिन अध्यक्षात्मक कार्यपालिका मुख्य कार्यकारी के रूप में राष्ट्रपति पर बहुत बल देती है और उसे सभी शक्तियों का स्रोत मानती है। अध्यक्षात्मक कार्यपालिका में व्यक्ति पूजा का खतरा बना रहता है, लेकिन हमारे जो संविधान निर्माता थे एक ऐसी सरकार चाहते थे जिसमें एक शक्तिशाली कार्यपालिका तो हो, लेकिन साथ-साथ उसमें व्यक्ति पूजा पर पर्याप्त अंकुश लगे हों।
संसदीय व्यवस्था में ऐसी अनेक प्रक्रियाएं हैं जो ये सुनिश्चित करती हैं कि कार्यपालिका, विधायिका या जनता के प्रतिनिधियों के प्रति उत्तरदायी होगी और उनसे नियंत्रित भी होगी। इसलिए संविधान में राष्ट्रीय और प्रांतीय दोनों ही स्तरों पर संसदीय कार्यपालिका की व्यवस्था को स्वीकार किया गया है। राष्ट्रीय और प्रांतीय का मतलब ये है कि जो व्यवस्था केंद्र में है वही व्यवस्था राज्यों में भी लागू की गई है। और जो हमारे यहाँ संसदीय व्यवस्था अपनाई गई है दोस्तों, इस व्यवस्था के अंतर्गत राष्ट्रपति भारत में राज्य का औपचारिक प्रधान होता है, यानी नाम मात्र का प्रधान, और प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद राष्ट्रीय स्तर पर सरकार चलाते हैं और राज्यों के स्तर पर राज्यपाल, मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद मिलकर कार्यपालिका बनाते हैं। वहाँ पर राज्यपाल औपचारिक प्रमुख और मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद वास्तविक प्रमुख होते हैं कार्यपालिका के। भारत में, भारत के संविधान में औपचारिक रूप से संघ की कार्यपालिका शक्तियां किसमें, राष्ट्रपति में निहित की गई हैं, लेकिन वास्तव में प्रधानमंत्री के नेतृत्व में बनी मंत्रिपरिषद के माध्यम से ही राष्ट्रपति इन शक्तियों का प्रयोग करता है। राष्ट्रपति का जो निर्वाचन होता है पाँच वर्ष के लिए होता है। राष्ट्रपति पद के लिए सीधे जनता के द्वारा निर्वाचन नहीं होता है। आप जानते भी हैं कि राष्ट्रपति का निर्वाचन अप्रत्यक्ष तरीके से होता है। राष्ट्रपति का निर्वाचन आम नागरिक नहीं बल्कि निर्वाचित विधायक और सांसद करते हैं और ये निर्वाचन समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली और एकल संक्रमणीय मत के सिद्धांत के अनुसार होता है। और भारत में केवल संसद ही राष्ट्रपति को महाभियोग की प्रक्रिया के द्वारा उसके पद से हटा सकती है। और आप जानते हैं कि राष्ट्रपति को हटाने के लिए जो भारतीय प्रक्रिया है, भारतीय संविधान की प्रक्रिया, वो श्रीलंका या फ्रांस की प्रक्रिया से भिन्न है और इस प्रक्रिया के लिए संसद में विशेष बहुमत की जरूरत पड़ती है। और भारत में राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने के लिए एक केवल एक ही आधार है, वो है संविधान का उल्लंघन या संविधान के प्रावधानों का अतिक्रमण। दोस्तों यहाँ पर देखिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर एक में व्यवस्था की गई है कि राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होगा और राष्ट्रपति अपने कृत्यों या अपने कार्यों का प्रयोग करने में उसकी सलाह के अनुसार ही कार्य करेगा। लेकिन एक यहाँ पर देखिए, एक जो है ये कहा गया है कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद से ऐसी सलाह पर पुनर्विचार करने को कह सकता है और राष्ट्रपति ऐसे पुनर्विचार के बाद दी गई सलाह के अनुसार ही कार्य करेगा। तो किसी प्रकार राष्ट्रपति का अंकुश जो है वो हार्डली नहीं लगाया गया है प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद पर।
इस कथन में शब्द ही का प्रयोग किया गया है। देखिए, दी गई सलाह के अनुसार ही कार्य करेगा, तो इसका अर्थ ये होगा कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह मानने को बाध्य है। ऐसा नहीं है कि मंत्रिपरिषद कोई सलाह दे और राष्ट्रपति उसे न माने। राष्ट्रपति की शक्ति पर उठे विवाद के कारण संविधान का संशोधन करके ये स्पष्ट किया गया कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह मानने को बाध्य है और बाद में एक और संशोधन के द्वारा ये निर्णय किया गया कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद को अपनी सलाह पर एक बार पुनर्विचार करने के लिए कह सकता है, लेकिन मंत्रिपरिषद के द्वारा पुनर्विचार के बाद दी गई सलाह को मानना ही पड़ेगा। और आपके लिए एक प्रश्न है कि ये जो प्रावधान किया गया है भारत के संविधान में किस संशोधन के द्वारा किया गया है। अब आइए देखते हैं दोस्तों राष्ट्रपति की शक्ति और स्थिति। हम पहले पढ़ चुके हैं कि राष्ट्रपति सरकार का औपचारिक प्रधान या नाम मात्र का प्रधान है। उसे औपचारिक रूप से बहुत सी कार्यकारी, विधायी, कानूनी और आपातकालीन शक्तियां दी गई हैं। संसदीय व्यवस्था में राष्ट्रपति वास्तव में इन शक्तियों का प्रयोग मंत्रिपरिषद की सलाह पर ही करता है और प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद को लोकसभा में बहुमत प्राप्त होता है और वे ही वास्तविक कार्यकारी हैं। अधिकतर मामलों में राष्ट्रपति को मंत्रिपरिषद की सलाह माननी पड़ती है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, संविधान का जब संविधान पर चर्चा या वाद विवाद हो रहा था तो उसमें पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि हमने राष्ट्रपति को कोई वास्तविक शक्ति नहीं दी, लेकिन उसके पद को प्रभुतापूर्ण और गरिमामय बनाया है। संविधान उसे न तो वास्तविक कार्यकारी बनाना चाहता है और न ही एकदम नाम मात्र का प्रधान। संविधान उसे एक ऐसा प्रधान बनाना चाहता है जो न शासक होता है और न शासन करता है। यह उसे एक महान संवैधानिक प्रधान बनाना चाहता है। दोस्तों, राष्ट्रपति के कुछ विशेषाधिकार होते हैं। देखिए, क्या हम ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि किसी भी परिस्थिति में राष्ट्रपति को कोई विशेषाधिकार प्राप्त नहीं है? यह एक गलत मूल्यांकन होगा। दोस्तों, संवैधानिक रूप से राष्ट्रपति को सभी महत्वपूर्ण मुद्दों और मंत्रिपरिषद की कार्रवाई के बारे में सूचना प्राप्त करने का अधिकार है। इसके अलावा जो प्रधानमंत्री है, मंत्रिपरिषद का प्रधान प्रधानमंत्री, उसका भी ये कर्तव्य है कि वह राष्ट्रपति द्वारा मांगी गई सभी सूचनाएं उसे दे और राष्ट्रपति प्रायः प्रधानमंत्री को पत्र लिखता है और देश की समस्याओं पर अपने विचार व्यक्त करता है। देखिए, यहाँ पर एक बच्चा है, वो कहता है कि मैं यहाँ कहने भर का बैठा दिया गया हूँ या मैं सचमुच के सवाल भी पूछ रहा हूँ। क्या इस पुस्तक के लेखकों ने मुझे अपने मनचाहे सवाल पूछने की शक्ति दी है या मैं वही सवाल पूछ रहा हूँ जो उनके मन में उठ रहे हैं। तो देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है। राष्ट्रपति केवल जो है इसको कहा जाए तो रबर स्टैंप नहीं है, उसके कुछ विशेषाधिकार भी हैं। देश की समस्याओं पर चर्चा के लिए वो प्रधानमंत्री से प्रश्न पूछता है, वाद विवाद करता है और इन समस्याओं के प्रति जो है मंत्रिपरिषद की राय जानता है।
देखिए दोस्तों, इसके अतिरिक्त कम से कम तीन अन्य अवसरों पर राष्ट्रपति अपने विशेषाधिकार का प्रयोग करता है। पहला, राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह को लौटा सकता है और उसे अपने निर्णय पर पुनर्विचार करने के लिए कह सकता है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। ऐसा करने का, ऐसा करने में राष्ट्रपति अपने स्वविवेक यानी विवेक का प्रयोग करता है। जब राष्ट्रपति को ऐसा लगता है कि सलाह में कुछ गलती है या कानूनी रूप से कुछ कमियां हैं या फैसला देश हित में नहीं है, तो वो मंत्रिपरिषद से अपने निर्णय पर पुनर्विचार करने के लिए कह सकता है। यद्यपि मंत्रिपरिषद पुनर्विचार करने करे या न करे या फिर उसे वही सलाह दोबारा दे, तब राष्ट्रपति उसे मानने के लिए बाध्य भी होगा। फिर भी राष्ट्रपति के द्वारा पुनर्विचार का आग्रह अपने आप में काफ़ी मायने रखता है। इसलिए यह एक तरीका है जिसमें राष्ट्रपति अपने विवेक के आधार पर अपनी शक्ति का प्रयोग करता है। दूसरी बात ये दोस्तों कि राष्ट्रपति के पास वीटो की शक्ति यानी निषेधाधिकार होता है, जिसे वह संसद द्वारा पारित विधेयक, केवल धन विधेयक को छोड़कर उन पर स्वीकृति देने में विलंब कर सकता है, स्वीकृति देने से मना कर सकता है और संसद द्वारा पारित प्रत्येक विधेयक को कानून बनने से पूर्व, एक महत्वपूर्ण बात आप जान लीजिए कि राष्ट्रपति की स्वीकृति के लिए भेजा जाता है। राष्ट्रपति उसे संसद को लौटा सकता है और उस पर पुनर्विचार के लिए कह सकता है। वीटो की यह शक्ति सीमित है क्योंकि संसद उसी विधेयक को दोबारा पारित कर दे और राष्ट्रपति के पास भेजे तो राष्ट्रपति को उस पर अपनी स्वीकृति देनी पड़ेगी, लेकिन संविधान में राष्ट्रपति के लिए ऐसी कोई समय सीमा निर्धारित नहीं है जिसके अंदर ही उस विधेयक को पुनर्विचार के लिए लौटाना पड़े। इसका अर्थ ये हुआ कि राष्ट्रपति किसी भी विधेयक को बिना किसी समय सीमा के अपने पास लंबित रख सकता है और इससे राष्ट्रपति को अनौपचारिक रूप से अपने वीटो को प्रभावी ढंग से प्रयोग करने का अवसर मिल जाता है। इसे कई बार पॉकेट वीटो भी कहा जाता है। और यहाँ पर एक प्रश्न आया है कि संसद द्वारा पारित कोई भी कानून, कोई भी विधेयक तभी कानून बन सकता है जब राष्ट्रपति उस पर सहमति दे दे या राष्ट्रपति उस पर हस्ताक्षर कर दे। तो इसका मतलब ये है, जब कहा जाता है कि संसद के जो भारत में जो संसद है किससे किससे मिलकर बनती है, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति से मिलकर बनती है। इसका अर्थ यही है कि जब तक राष्ट्रपति उस किसी विधेयक पर अपनी स्वीकृति नहीं देखता है तब तक वो कानून नहीं बनता है। तीसरा क्या है? तीसरा ये है कि विशेषाधिकार जो है राजनीतिक परिस्थितियों के कारण पैदा होता है। औपचारिक रूप से राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है। सामान्य रूप से देखा जाए तो अपनी संसदीय व्यवस्था में लोकसभा के बहुमत दल के नेता को प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया जाता है।
इसलिए उसकी नियुक्ति में राष्ट्रपति के विशेषाधिकार का कोई प्रश्न नहीं है। लेकिन उस परिस्थिति की कल्पना करें जिसमें चुनाव के बाद किसी भी नेता को लोकसभा में बहुमत प्राप्त नहीं होता है। इसके अतिरिक्त ये भी सोचें कि यदि गठबंधन बनाने के प्रयासों के बाद दो या तीन नेता ये दावा करें कि उन्हें लोकसभा में बहुमत प्राप्त है तो क्या होगा? तो ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति ये निर्णय करता है कि वो किसे प्रधानमंत्री नियुक्त करे और इस परिस्थिति में राष्ट्रपति को अपने विशेषाधिकार का प्रयोग करके यह निर्णय लेना होता है कि किसे बहुमत का समर्थन प्राप्त है या कौन सरकार बना सकता है और सरकार चला सकता है। और उन्नीस सौ नवासी के बाद से प्रमुख राजनीतिक परिवर्तनों के कारण राष्ट्रपति के पद का महत्व बहुत बढ़ गया है। उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ अंठानवे तक हुए चार संसदीय चुनाव में किसी भी एक दल या दलीय गठबंधन को लोकसभा में स्पष्ट बहुमत या पूर्ण बहुमत नहीं मिला और इन परिस्थितियों की मांग थी कि राष्ट्रपति हस्तक्षेप करके या तो सरकार का गठन कराए या फिर प्रधानमंत्री द्वारा लोकसभा में बहुमत सिद्ध न कर पाने के बाद उसकी सलाह पर लोकसभा भंग कर दे। इसलिए कहा जा सकता है कि राष्ट्रपति का विशेषाधिकार राजनीतिक परिस्थितियों पर आधारित होता है। जब सरकार अस्थायी न हो और गठबंधन सरकार सत्ता में हो, तब राष्ट्रपति के हस्तक्षेप की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। इसके अलावा दोस्तों, राष्ट्रपति मुख्यतः एक औपचारिक शक्ति वाला पद है और वह राष्ट्र का अलंकारिक या शोभायमान प्रधान होता है। ऐसे में ये कहा जा सकता है कि तब हमें राष्ट्रपति की जरूरत ही क्या है। लेकिन संसदीय शासन व्यवस्था में मंत्रिपरिषद विधायिका के बहुमत के समर्थन पर निर्भर होती है। इसका मतलब यह है कि मंत्रिपरिषद को कभी भी हटाया जा सकता है, तब उसकी जगह एक नई मंत्रिपरिषद की नियुक्ति करनी पड़ेगी और ऐसी परिस्थिति में एक ऐसे राष्ट्र प्रमुख की जरूरत पड़ती है जिसका कार्यकाल अस्थायी हो, जिसके पास प्रधानमंत्री को नियुक्त करने की शक्ति हो और जो सांकेतिक रूप से पूरे देश का प्रतिनिधित्व कर सके। तो इसलिए राष्ट्रपति की भूमिका बढ़ जाती है। सामान्य परिस्थितियों में राष्ट्रपति की यही भूमिका है, लेकिन जब किसी दल को स्पष्ट बहुमत नहीं मिलता है तब राष्ट्रपति पर निर्णय लेने और देश की सरकार को चलाने के लिए प्रधानमंत्री को नियुक्त करने की अतिरिक्त जिम्मेदारी होती है। अभी हमने चर्चा किया है दोस्तों पॉकेट वीटो के बारे में। देखिए, विधेयकों को स्वीकृति देने के संबंध में राष्ट्रपति पर कोई समय सीमा नहीं है। इस सिलसिले में एक घटना घट चुकी है। उन्नीस सौ छियासी में संसद ने भारतीय पोस्ट ऑफिस संशोधन विधेयक पारित किया। अनेक लोगों ने इसकी आलोचना की क्योंकि विधेयक प्रेस की स्वतंत्रता को बाधित करता था। तत्कालीन राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह ने उस पर कोई निर्णय नहीं लिया। उनका कार्यकाल समाप्त होने के बाद अगले राष्ट्रपति वेंकट रमन ने उसे पुनर्विचार के लिए संसद को लौटा दिया। तब तक वह सरकार बदल गई जिसने विधेयक पेश किया था और उन्नीस सौ नवासी में एक नई सरकार चुनकर आ गई थी। यह दूसरे दलों का गठबंधन था और उसने इस विधेयक को दोबारा संसद में पेश नहीं किया गया और इस प्रकार जैल सिंह द्वारा विधेयक को स्वीकृति देने के निर्णय में विलंब करने का वास्तविक परिणाम हुआ कि वो विधेयक कानून नहीं बन सका। तो एक जेबी वीटो का जो जेबी निषेधाधिकार, इसका एक उदाहरण ज्ञानी जैल सिंह के प्रधान राष्ट्रपतित्व काल में हो चुका है। एक बात और, प्रधानमंत्री की नियुक्ति में राष्ट्रपति की भूमिका। तो 1977 के बाद भारत की दलीय राजनीति में प्रतिस्पर्धा काफ़ी बढ़ गई और ऐसे अनेक उदाहरण हैं जब लोकसभा में किसी भी दल को बहुमत नहीं मिला। इन परिस्थितियों में राष्ट्रपति ने क्या किया? मार्च उन्नीस के चुनाव में किसी भी दल या दलीय गठबंधन को जब बहुमत नहीं मिला तो भाजपा और उसके सहयोगी दलों को कुल दो सौ इक्यावन सीटें मिली, जो बहुमत से 21 कम थीं। राष्ट्रपति के आर नारायणन ने एक लंबी प्रक्रिया अपनाई। उन्होंने गठबंधन के नेता अटल बिहारी वाजपेयी से अपने दावे के समर्थन में संबंधित राजनीतिक दलों के दस्तावेज प्रस्तुत करने को कहा। इससे भी आगे जाकर राष्ट्रपति ने वाजपेयी को पद ग्रहण करने के मात्र 10 दिनों के भीतर विश्वास मत प्राप्त करने को कहा था। और ये जो घटना है ये भारतीय इतिहास में प्रधानमंत्री के लिए बहुत ही रोचक स्थिति है। आइए जानते हैं भारत के उपराष्ट्रपति यानी वाइस प्रेसिडेंट के बारे में। दोस्तों, उपराष्ट्रपति पाँच वर्ष के लिए चुना जाता है, उसको भी उसी तरह चुनते हैं जैसे राष्ट्रपति को। अंतर केवल इतना है कि उसके निर्वाचक मंडल में राज्य विधानसभा के सदस्य नहीं होते हैं, केवल लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य होते हैं। उपराष्ट्रपति को हटाने के लिए राज्यसभा को अपने बहुमत से इस आशय का प्रस्ताव पारित करना पड़ता है कि उस प्रस्ताव पर लोकसभा की सहमति लेनी पड़ती है। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, आप जानते हैं, और राष्ट्रपति की मृत्यु त्यागपत्र महाभियोग द्वारा हटाए जाने या अन्य किसी कारण से रिक्त होने पर वह कार्यवाहक राष्ट्रपति का कार्य करता है। उपराष्ट्रपति तभी तक कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में काम करता है जब तक कोई नया राष्ट्रपति न चुन लिया जाए। फखरुद्दीन अली अहमद की मृत्यु के बाद बी डी जत्ती तब तक कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में काम करते रहे जब तक नए राष्ट्रपति का चुनाव नहीं हो गया था। तो देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें होती हैं जो हमारी संसदीय शासन व्यवस्था है। इसमें देखिए, राष्ट्रपति के बाद यहाँ पर एक जो है मुद्दा रखा गया है कि प्रधानमंत्री जिस राज्य में इस आधार पर राष्ट्रपति शासन लगाना चाहता है कि वहाँ की सरकार दलितों पर अत्याचार रोकने में विफल रही है, राष्ट्रपति की सोच अलग है। उसका कहना है कि राष्ट्रपति शासन का अपवाद स्वरूप ही प्रयोग करना चाहिए। राष्ट्रपति के पास यहाँ पर कौन सा विकल्प है? तो विकल्प जो दिए गए हैं कि वो प्रधानमंत्री को बताए कि राष्ट्रपति शासन की घोषणा करने वाले आदेश पर हस्ताक्षर नहीं करेगा, प्रधानमंत्री को बर्खास्त कर दे, प्रधानमंत्री से केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल भेजने को कहे, एक प्रेस वक्तव्य दे कि क्यों प्रधानमंत्री गलत हैं और इस संबंध में प्रधानमंत्री से बातचीत करे, उसे ऐसा करने से लोग रोके, लेकिन यदि प्रधानमंत्री दृढ़ रहे तो उस पर हस्ताक्षर कर दे। इसमें क्या स्थिति बन सकती है आपके लिए सोचने का विषय है।
यहाँ पर देखिए दोस्तों, एक कार्टून दिया गया है, प्रधानमंत्री के बिना कोई मंत्रिपरिषद नहीं होती है और ये 22 अगस्त उन्नीस सौ चौवन का कार्टून है। ये किस तरह प्रधानमंत्री सरकार की अगुवाई करता है इसमें दिखाया गया है। यहाँ पर देखिए, आप देख सकते हैं कि प्रधानमंत्री किस तरह से जो है सरकार की अगुवाई करते हैं। यहाँ पर नेहरू जी को सरकार की अगुवाई करते हुए दिखाया गया है। इसके अलावा दोस्तों, प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद का क्या संबंध है इसके बारे में देखते हैं। देखिए, भारत के प्रधानमंत्री पद का उल्लेख किए बिना भारतीय सरकार या राजनीति पर कोई चर्चा नहीं हो सकती है, क्योंकि जो प्रधानमंत्री होता है वो देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण पद होता है और राष्ट्रपति केवल मंत्रिपरिषद की सलाह पर अपनी शक्तियों का प्रयोग करता है, आप जानते हैं, और प्रधानमंत्री इस मंत्रिपरिषद का प्रधान होता है। इसलिए मंत्रिपरिषद के प्रधान के रूप में प्रधानमंत्री अपने देश की सरकार का सबसे महत्वपूर्ण पदाधिकारी हो जाता है। भले ही वो एक लोकसभा सदस्य होता है, लेकिन संसद के संसद में बहुमत प्राप्त दल का नेता होने के कारण उसकी भूमिका बहुत अधिक बढ़ जाती है। संसदीय शासन में ये जरूरी है कि प्रधानमंत्री को लोकसभा में बहुमत मिले। बहुमत का ये समर्थन भी प्रधानमंत्री को बहुत शक्तिशाली बना देता है। जैसे ही प्रधानमंत्री बहुमत का समर्थन खो देता है, वह अपना पद भी खो देता है। स्वतंत्रता के बाद कई वर्षों तक कांग्रेस पार्टी का लोकसभा में बहुमत बना रहा, जिससे उसी का नेता प्रधानमंत्री बनता रहा। उन्नीस सौ नवासी की स्थिति अलग थी। उसके बाद कई अवसर आए जब लोकसभा में किसी भी दल को बहुमत नहीं मिला। अनेक राजनीतिक दलों को तालमेल करके गठबंधन बनाना पड़ा, जिससे लोकसभा में बहुमत प्राप्त हो। ऐसी स्थिति में जो नेता सहयोगी दलों को अधिकतर स्वीकार होता है वह प्रधानमंत्री बनता है और औपचारिक रूप से जिस नेता को लोकसभा में बहुमत का समर्थन प्राप्त होता है, राष्ट्रपति उसे प्रधानमंत्री नियुक्त करता है। और आगे प्रधानमंत्री तय करता है कि उसकी मंत्रिपरिषद में कौन लोग मंत्री होंगे। प्रधानमंत्री विभिन्न मंत्रियों में पदस्तर और मंत्रालयों का आवंटन करता है। मंत्रियों को उनकी वरिष्ठता और राजनीतिक महत्व के अनुसार मंत्रिमंडल का मंत्री, राज्य मंत्री और उपमंत्री बनाया जाता है और इस प्रकार राज्यों में मुख्यमंत्री अपने दल या सहयोगी दलों से मंत्री चुनते हैं। प्रधानमंत्री और सभी मंत्रियों के लिए संसद का सदस्य होना अनिवार्य है। संसद का सदस्य हुए बिना यदि कोई व्यक्ति मंत्री या प्रधानमंत्री बन जाता है तो एक समय सीमा है छः महीने। छः महीने के भीतर उसे संसद के सदस्य के रूप में निर्वाचित होना पड़ता है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पर देखिए एक कार्टून है दोस्तों, मिनिस्टर अनहैप्पी विद पोर्टफोलियो। क्या सिर्फ मंत्री पद ही मायने रखता है? कार, बंगला, नौकर, यात्रा, विदेश भ्रमण, सुरक्षा और सचिव वगैरह आपके लिए कोई मायने नहीं रखते। यहाँ पर लोग मंत्री क्यों बनना चाहते हैं, इस कार्टून में ये बताया गया है कि लोग सुख सुविधा उठाने के लिए मंत्री बनना चाहते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नेताजी किस तरह से नाराज़ हैं।
अब आइए देखते हैं दोस्तों एक संविधान सभा में बेगम एजाज रसूल का वक्तव्य, जिसमें कहा गया है कि मेरे दृष्टिकोण से प्रांतों के लिए वह स्विस प्रणाली सर्वोत्तम व्यवस्था है जिसमें विधायिका कार्यपालिका को एक निश्चित समय के लिए चुनती हो। एकल संक्रमणीय मत प्रणाली वह सर्वोत्तम व्यवस्था है जो कार्यपालिका की नियुक्ति के लिए प्रयोग की जा सकती है, क्योंकि उसमें सभी हितों का प्रतिनिधित्व होगा और विधायिका का कोई भी दल यह महसूस न कर सकेगा कि उसका प्रतिनिधित्व नहीं है। ये संविधान के वाद विवाद खंड में बेगम एजाज रसूल का कथन था। मंत्रिपरिषद का आकार कितना बड़ा होना चाहिए? दोस्तों, संविधान में इक्यान इक्यानवेवां संविधान संशोधन अधिनियम 2003 हुआ। इसके पहले मंत्रिपरिषद का आकार समय की मांग और परिस्थितियों के अनुरूप तय किया जाता था। यानी हम, हमको कितना मंत्री बनाना है, मंत्रिपरिषद में कितने सदस्यों को रखना है, इसकी कोई लिमिट नहीं होती थी और ऐसे में मंत्रिपरिषद का आकार बहुत बड़ा हो जाता था। जब किसी दल को स्पष्ट बहुमत नहीं मिलता था तो वह संसद के अन्य सदस्यों को मंत्री पद का लालच देकर समर्थन हासिल करने की कोशिश करता था, क्योंकि तब मंत्रिपरिषद की संख्या पर कोई प्रतिबंध न था। यह अनेक राज्यों में भी हो रहा था। इसलिए संविधान का संशोधन करके ये व्यवस्था की गई कि मंत्रिपरिषद के सदस्यों की संख्या लोकसभा या राज्यों में विधानसभा की कुल सदस्य संख्या के पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगी। इसलिए इक्यानवेवां संविधान संशोधन मंत्रिपरिषद की संख्या या उसके आकार के लिहाज से बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके अलावा विधायिका वाले अध्याय में आप जानेंगे कि कैसे संसद कार्यपालिका को नियंत्रित करती है और संसदीय शासन की सबसे बड़ी विशेषता यही है कि कार्यपालिका लगातार सतत रूप से विधायिका के नियंत्रण और देखरेख में रहती है। मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है और इसका अर्थ ये है कि जो सरकार लोकसभा में विश्वास खो देती है उसको त्यागपत्र देना पड़ता है। दोस्तों, इस सिद्धांत के अनुसार मंत्रिपरिषद संसद की एक कार्यकारी समिति है और वह संसद के प्रतिनिधि के रूप में सामूहिक रूप से शासन करती है। और जो संसदीय शासन व्यवस्था है दोस्तों, उसको सामूहिक उत्तरदायित्व वाली शासन प्रणाली भी कहा जाता है, क्योंकि सामूहिक उत्तरदायित्व मंत्रिमंडल की एकजुटता के सिद्धांत पर आधारित है। और इसकी भावना ये है कि यदि किसी एक मंत्री के विरुद्ध भी अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाए तो संपूर्ण मंत्रिपरिषद को त्यागपत्र देना पड़ता है। इसका अर्थ ये है कि यदि कोई मंत्री मंत्रिमंडल की नीति या निर्णय से सहमत नहीं है तो उसे उस निर्णय को स्वीकार कर लेना चाहिए या त्यागपत्र दे देना चाहिए। जिस नीति के बारे में सामूहिक उत्तरदायित्व हो उसको मानना या उसे लागू करना सभी मंत्रियों के लिए जरूरी है, क्योंकि यहाँ पर सामूहिक उत्तरदायित्व है।
दोस्तों, भारत में प्रधानमंत्री का सरकार में सर्वोपरि स्थान है। बिना प्रधानमंत्री के मंत्रिपरिषद का कोई अस्तित्व नहीं है और मंत्रिपरिषद तभी अस्तित्व में आती है जब प्रधानमंत्री अपने पद का शपथ ग्रहण कर लेता है। और स्थिति, कुछ स्थितियां हैं, प्रधानमंत्री की मृत्यु हो जाए या त्यागपत्र हो दे दे तो पूरी मंत्रिपरिषद ही भंग हो जाती है, जबकि किसी मंत्री की मृत्यु या हटाए जाने या त्यागपत्र के कारण मंत्रिपरिषद में केवल एक स्थान खाली होता है। प्रधानमंत्री एक तरफ मंत्रिपरिषद तथा दूसरी ओर राष्ट्रपति और संसद के बीच एक ब्रिज यानी सेतु का काम करता है। इसकी भूमिका के कारण पंडित नेहरू ने प्रधानमंत्री को सरकार की केंद्रीय धुरी की संज्ञा दी थी। प्रधानमंत्री का यह संवैधानिक दायित्व भी है कि वो सभी संघीय मामलों के प्रशासन और प्रस्तावित कानूनों के बारे में राष्ट्रपति को सूचित करे। प्रधानमंत्री सरकार के सभी महत्वपूर्ण निर्णयों में शामिल होता है और सरकार की नीतियों के बारे में निर्णय लेता है। इस प्रकार प्रधानमंत्री की शक्तियों के अनेक स्रोत हैं, जैसे कि मंत्रिपरिषद पर नियंत्रण, लोकसभा का नेतृत्व, अधिकारी जमात पर आधिपत्य, मीडिया तक पहुंच, चुनाव के दौरान उसके व्यक्तित्व का उभार और अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों और विदेश यात्राओं के दौरान राष्ट्रीय नेता की छवि। तो ये सारी चीज़ें प्रधानमंत्री को एक विशिष्ट व्यक्तित्व का व्यक्ति बना देती हैं। लेकिन दोस्तों, प्रधानमंत्री की शक्तियां और उनका प्रयोग तत्कालीन राजनीतिक परिस्थितियों पर निर्भर करता है। जब किसी एक राजनीतिक दल को लोकसभा में बहुमत मिला तब प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल की शक्तियां निर्विवाद रहीं, लेकिन जब राजनीतिक दलों के गठबंधन की सरकारें बनी तब ऐसा नहीं रहा। उन्नीस सौ नवासी से हमने भारत में अनेक गठबंधन सरकारों को देखा, जिनमें कई सरकार लोकसभा की पूरी अवधि के लिए सत्ता में न रह सकी और बहुमत समाप्त होने के कारण उन्होंने त्यागपत्र दे दिया या वे हटा दी गईं और इन घटनाओं से संसदीय शासन का कामकाज प्रभावित हुआ है। दोस्तों, इस सिलसिले में पहली बात यह है कि इन घटनाओं से प्रधानमंत्री के चयन में राष्ट्रपति के विशेषाधिकारों की भूमिका बढ़ी है। दूसरे, इस अवधि में गठबंधन राजनीति के कारण राजनीतिक सहयोगियों में परामर्श की प्रवृत्ति बढ़ी है, जिससे प्रधानमंत्री की सत्ता में कुछ सेंध लगी है। तीसरे, इनमें प्रधानमंत्री के अनेक विशेषाधिकार जैसे मंत्रियों का चयन और उनके पद स्तर और मंत्रालय के चयन पर भी कुछ अंकुश लगा है। चौथे, प्रधानमंत्री सरकार की नीतियों और कार्यक्रमों को भी अकेले तय नहीं करता और चुनाव के पूर्व और चुनाव के बाद विभिन्न विचारधारा वाले अनेक राजनीतिक दल सहयोग करके सरकार बनाते हैं। सहयोगी दलों के बीच काफ़ी बातचीत और समझौते के बाद ही नीतियां बनती हैं और इस पूरी प्रक्रिया में प्रधानमंत्री को एक नेता से अधिक एक मध्यस्थ की भूमिका भी निभानी पड़ती है। कुछ बदलावों के साथ राज्यों में इसी तरह की लोकतांत्रिक कार्यपालिका होती है। सबसे महत्वपूर्ण अंतर ये है कि राज्य में एक राज्यपाल होता है जो केंद्रीय सरकार की सलाह पर राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है। और आप जानते हैं कि प्रधानमंत्री की तरह मुख्यमंत्री भी विधान परिषद में बहुमत दल का नेता होता है, पर राज्यपाल के पास ज़्यादा विवेकाधीन शक्तियां होती हैं। बहरहाल राज्य के स्तर पर भी संसदात्मक व्यवस्था के प्रमुख सिद्धांत लागू होते हैं।
दोस्तों, कार्यपालिका की चर्चा हम कर रहे हैं तो अभी तक हमने अस्थायी कार्यपालिका की बात नहीं की, अस्थायी कार्यपालिका यानी राजनीतिक कार्यपालिका की बात की। कार्यपालिका का एक दूसरा पहलू अस्थायी कार्यपालिका भी है, जिसको नौकरशाही या ब्यूरोक्रेसी कहते हैं। सबसे एक प्रश्न है इससे संबंधित कि मंत्रियों के निर्णय को कौन लागू करता है। दोस्तों, शासन के कार्यकारी अंग में प्रधानमंत्री, मंत्रीगण और नौकरशाही या प्रशासनिक मशीनरी का एक विशाल संगठन शामिल होता है। इस ढांचे और सैन्य सेवाओं में अंतर करने के लिए इसको सिविल सर्विस या नागरिक सेवा कहते हैं। सरकार के अस्थायी कर्मचारी के रूप में कार्य करने वाले प्रशिक्षित और प्रवीण अधिकारी नीतियों को बनाने और उसे लागू करने में मंत्रियों का सहयोग करते हैं। लोकतंत्र में निर्वाचित प्रतिनिधि और मंत्रीगण सरकार के प्रभारी होते हैं और प्रशासन उनके नियंत्रण और देखरेख में होता है। संसदीय शासन में विधायिका प्रशासन को नियंत्रित करती है और मंत्री की जिम्मेदारी होती है कि वो प्रशासन पर राजनीतिक नियंत्रण बनाए रखे। भारत में एक दक्ष और कुशल प्रशासनिक मशीनरी मौजूद है, लेकिन ये मशीनरी राजनीतिक रूप से उत्तरदायी है। नौकरशाही से ये भी अपेक्षा की जाती है कि वो राजनीतिक रूप से तटस्थ हो। इसका अर्थ ये है कि नौकरशाही नीतियों पर विचार करते समय किसी राजनीतिक दृष्टिकोण का समर्थन नहीं करेगी। और दोस्तों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि प्रजातंत्र में ये संभव है कि कोई पार्टी चुनाव में हार जाए या नई सरकार पिछली सरकार की नीतियों की जगह नई नीतियां अपनानी चाहे। ऐसी स्थिति में प्रशासनिक मशीनरी की जिम्मेदारी है कि वह नई सरकार को अपनी नीति बनाने और उसे लागू करने में मदद करे, भले ही वो नीति नई हो या थोड़ी अलग हो। आज भारतीय नौकरशाही का स्वरूप बहुत जटिल हो गया है। इसमें अखिल भारतीय सेवाएं, प्रांतीय सेवाएं, स्थानीय सरकार के कर्मचारी और लोक उपक्रमों के तकनीकी और प्रबंधकीय अधिकारी शामिल हैं। हमारे संविधान निर्माता गैर राजनीतिक और व्यावसायिक रूप से दक्ष प्रशासनिक मशीनरी के महत्व को जानते थे। वे सिविल सेवा या नौकरशाही के सदस्यों को बिना किसी भेदभाव के योग्यता के आधार पर चयनित करना चाहते थे। इसलिए भारत सरकार के लिए सिविल सेवा के सदस्यों की भर्ती की प्रक्रिया का कार्य एक अलग संस्था, संवैधानिक संस्था संघ लोक सेवा आयोग को सौंपा गया। राज्यों में भी लोक सेवा आयोग बनाए गए हैं और लोक सेवा आयोग के सदस्यों को एक निश्चित कार्यकाल के लिए नियुक्त किया जाता है और उसको सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की जांच के आधार पर ही निलंबित या अपदस्थ किया जा सकता है। दक्षता और योग्यता को आधार बनाकर भर्ती की जाती है और संविधान ये भी सुनिश्चित करता है कि पिछड़े वर्गों के साथ साथ समाज के सभी वर्गों को सरकारी नौकरशाही का हिस्सा बनने का मौका मिले। इसका मतलब ये है कि संविधान दलित और आदिवासियों के लिए आरक्षण की व्यवस्था करता है। बाद में महिलाओं और अन्य पिछड़ी जातियों को भी आरक्षण दिया गया। इससे ये सुनिश्चित होता है कि नौकरशाही में सभी समूहों का प्रतिनिधित्व होगा और सामाजिक असमानताएं सिविल सेवाओं में भर्ती के मार्ग में रोड़ा नहीं बनेंगी।
दोस्तों, आईएएस और आईपीएस के लिए जो उम्मीदवारों का चयन है यो यूपीएससी यानी संघ लोक सेवा आयोग करता है। ये अधिकारी प्रांतीय स्तर पर शीर्षस्थ नौकरशाही के ऋण होते हैं। आपको शायद पता हो कि एक ज़िले का जिलाधिकारी या कलेक्टर उस ज़िले में सरकार का सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी होता है। और आप ये जानते हैं कि जिलाधिकारी सामान्यतः आईएएस स्तर का अधिकारी होता है और वह केंद्र सरकार द्वारा बनाई गई सेवा शर्तों से नियंत्रित होता है। एक आईएएस अथवा आईपीएस अधिकारी किसी एक राज्य से संबद्ध कर दिया जाता है जहां वह राज्य सरकार की देखरेख में काम करता है, लेकिन आईएएस और आईपीएस अधिकारी केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त होते हैं और वे केंद्र सरकार की सेवा में वापस जा सकते हैं। सबसे महत्वपूर्ण ये कि वो केवल केंद्रीय सरकार की उनके विरुद्ध अनुशासनात्मक कार्रवाई कर सकती है। इसका अर्थ ये हुआ कि राज्यों के प्रमुख प्रशासनिक अधिकारी केंद्रीय सरकार के देखरेख और नियंत्रण में रहते हैं और संघ लोक सेवा आयोग द्वारा नियुक्त आईएएस और आईपीएस अधिकारियों के अतिरिक्त राज्य के प्रशासन में राज्य लोक सेवा आयोग द्वारा भी जो अधिकारी नियुक्त होते हैं उनका योगदान होता है। और हम आगे पढ़ेंगे कि नौकरशाही की ये विशेषता राज्यों के प्रशासन पर केंद्रीय सरकार के नियंत्रण को कैसे मजबूत करती है। नौकरशाही या ब्यूरोक्रेसी वह माध्यम है जिसके द्वारा सरकार की लोकहितकारी नीतियां जनता तक पहुंचती हैं, पर नौकरशाही इतनी शक्तिशाली होती है कि आम आदमी सरकारी अधिकारियों तक पहुंचने से डरता है। लोगों का आम अनुभव है कि नौकरशाही सामान्य नागरिकों की मांगों और आशाओं के प्रति संवेदनशील नहीं होती है, लेकिन जब लोकतांत्रिक ढंग से चुनी हुई सरकार नौकरशाही को नियंत्रित करती है तब इनमें से कुछ समस्याओं को प्रभावी तरीके से हल किया जाता है। दूसरी ओर राजनीतिक हस्तक्षेप जब ज़्यादा होता है तो नौकरशाही राजनीतिज्ञों के हाथ का खिलौना बन जाती है। हालांकि संविधान ने भर्ती के लिए स्वतंत्र मशीनरी बनाई, लेकिन अनेक लोगों का मानना है कि सरकारी कर्मचारियों को अपने कार्यों के संपादन में राजनीतिक हस्तक्षेप से बचाने की कोई व्यवस्था नहीं है। और ये भी महसूस किया जाता है कि जनता के प्रति नौकरशाही का उत्तरदायित्व तो सुनिश्चित करने के लिए पर्याप्त प्रावधान नहीं है। पर ये आशा की जाती है कि सूचना का अधिकार यानी राइट टू इंफॉर्मेशन जैसे कदम नौकरशाही को और अधिक उत्तरदायी और संवेदनशील बना सकेंगे। इस अध्याय का निष्कर्ष आप इस प्रकार देख सकते हैं दोस्तों कि आधुनिक कार्यपालिका सरकार की एक अत्यंत शक्तिशाली संस्था है। सभी प्रकार की सरकारों में सरकार के अन्य अंगों की अपेक्षा जो कार्यपालिका यानी एग्जीक्यूटिव होती है वो ज़्यादा शक्तिशाली होती है। इससे कार्यपालिका पर लोकतांत्रिक नियंत्रण की आवश्यकता बढ़ जाती है और हमारे संविधान निर्माताओं की ये दूरदृष्टि ही थी कि उन्होंने कार्यपालिका को विधायिका के नियमित नियंत्रण और देखरेख में रखा और एक प्रकार एक संसदीय कार्यपालिका का चयन किया गया और समय-समय पर होने वाले चुनाव, व्यक्तियों के प्रयोग पर संवैधानिक अंकुश और लोकतांत्रिक राजनीति ने यह सुनिश्चित किया कि भारत में कार्यपालिका किसी प्रकार से अनुत्तरदायी या इर्रिस्पॉन्सिबल न होने पाए।
तो दोस्तों ये था ग्यारहवीं कक्षा के राजनीति विज्ञान भारत का संविधान सिद्धांत और व्यवहार का अध्याय चार, जो था कार्यपालिका। इस अध्याय के अध्ययन से आपने ये समझने का प्रयास किया कि कार्यपालिका किसे कहते हैं, अस्थाई और राजनीतिक कार्यपालिका क्या होती है, कार्यपालिका में जो अध्यक्षात्मक और संसदीय कार्यपालिका का जो विभाजन किया गया है उसमें सरकारों के पास क्या-क्या अधिकार होते हैं और वो कैसे काम करती हैं। इसके अलावा भारत में संसदीय शासन प्रणाली किस प्रकार से काम करती है, इसके बारे में आपने इस अध्याय में विस्तार से जाना। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।